गुड मॉर्निंग बच्चों, क्लास सेकेंड, आज हमारा टोपिक है वर्न माला, लेसन दो, वर्न माला, सबसे पहले हम जानेंगे कि वर्न किसे कहते हैं, ठीक है, हम जब भी कुछ बोलते हैं, तो हमारे मुख से आवाज निकलती है, यानि ध्वानी निकलती है, तो उस ध्व को क्या कहेंगे, वर्न कहेंगे, ठीक है, जिसके टुकडे नहीं किये जा सकते, तो वर्न क्या होगा, कि भाशा की सबसे छोटी इकाई ध्वनी है, ठीक है, और ध्वनी के लिखित रूप को वर्न कहते हैं, जिसके तुकडे नहीं किये जा सकते, ठीक है, कि भाशा की सबसे छोटी काई ध्वनी, यानि अवाज जो हम बोलते हैं, और उसका लिखी तुरूप जब हमने बोला, उसको लिख दिया, वो क्या कहलाएगा, वर्न कहलाएगा, पर हम तो उसके टुकडे नहीं किये जा सकते, जैसे, मैंने यह लिखा क, अ, र, अ, अ, अब इनके और टुकडे तो नहीं हो सकते, का में से हमने आरिकाल दिया, र में से हमने ए निकाल दिया, तो और के टुकडे होंगे, तो इन से मिलके शब्द क्या बन जाएगा, कान, तो यह जो टुकडो वड़ा रूप है, यह हमारा वर्न कहलाता है, ठीक है, अब इसके और टुकडे नहीं कर सकते, ध्वनी का लिखीत रूप वर्न है, वर्न के टुकडे नहीं किये जा सकते, ठीक है, वर्न माला की वर्न माला किसे कहते हैं, हर बाशा की अपनी अपनी वर्न माला होती है, ठीक है, तो हिंदी बाशा की, जो वर्न म वर्नमाला के दो रूप है तो हिंदी बाशा की वर्नमाला के कितने रूप है दो रूप है कौन-कौन से नंबर एक है स्वर्ण और नंबर दो है व्यंजन हिंदी बाशा की जो वर्नमाला है उसके दो रूप है दो बागों में बांटीगी है एक बाग है स्वर और एक बाग है व्यंजन अब हम स्वर और व्यंजन के बारे में जानेंगे तो हिंदी वर्णमाला के दो रूप हैं स्वर और वियंजन नमबर एक है स्वर कि स्वर कितने होते हैं हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है ग्यारा तो स्वर कितने हुए ग्यारा ठीक है अब ये कौन-कौन से होते हैं इनके बारे में जानेंगे कि आ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, आई, आउ, आउ ठीक है, तो हिंदी वर्न माला में स्वरों की संख्या है, ग्यारा है ग्यारा स्वर कौन कौन से है, आ, आ, ई, इ, उ, उ, री, ए, आ, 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 आउ अब गिनों ये ग्यारा हो गए, एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नो, दस्त, ग्यारा तो स्वर कितने हुए हमारे, ग्यारा, कौन से, ये हमने लिख दिये अब आगे है वियंजन स्वर होते हैं, सरतंतर होते हैं, इनको बोलने के लिए हमें इसके साथ किसी भी वर्न की सहायता नहीं लेनी पड़ती परंतु जो वियंजन होते हैं, इनको बोलने के लिए हमें स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है स्वरों के बिना वियंजन नहीं बोले जा सकते अब वियंजन कितने होते हैं, हिंदी वर्नमाला में वियंजन की संख्या है, 33 कितनी है, 33 तो व्यांजन कौन-कौन से होगे कैवर्ग वाली लाइन ठीक है चैवर्ग वाली लाइन टैवर्ग वाली लाइन तवर्ग वाली लाइन पवर्ग वाली लाइन और यह अब हमारे व्यांजन है 33 तो कौन-कौन से होगे क, ख, घ, घ, अड़ च, च, ज, ज, अन, ट, ठ, ध, ध, न, त, थ, ध, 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 न, प, फ, भ, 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 म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, अब हम इन वर्नों को जब बोल रहे थे, तो हमारे मुख से ध्वनी किस आवाज किस तरीके से आ रही थी, कैसे आ रही थी, क, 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 की आवाज आ रही है न साथ में, तो व्यंजन में स्वर मिले हुए होते हैं, अगर हम इनके टुकडे करेंगे, तो क, क, के नीचे हलंत लगा के, क, ऐसे बनता है, तो ये है व्यंजन व्यंजन और स्वर के मेल से क, बना है, क, अवाज भी आ रही है न, क, क, अवाज आ रही है, ख, घ, घ, तो इनमें, आ मिला हुआ है, अब ये कितने हैं, तो इनकी काउ प्रपिंग करोगी, ये 33 हो गए, एक, दो, तीन, चार, पांच, चै, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पद्रा, सोला, सत्रा, अठारा, उनिस, बिस, इकिस, बाइस, तेइस, चोविस, पचिस, चबिस, ताइस, भाइस, ठाइस, उनक्तिस, तीस, इकत तेटिस वियनजन, ये हमने जो लिख दिये ये है, 33 वियनजन, ठीक है, तो आज हमने पढ़ा कि वरन किसे कहते हैं, तो बाशा की सबसे छोटी काई होती है, ध्वनी, ध्वनी का लिखी तरूप ही वरन होता है, वरनों के टुकड़े नहीं किये जा सकते, ठीक है, फिर हमने पड़ा, वरन माला में स्वर और वियनजन, दो बेत होते हैं, स्वर कितने हैं, 11 और वियनजन होते हैं, 33, तो आपको पहले अपने नोट बुक पे लेसन सेकिंड लगा के, वरन माला हेडिंग लगा के, स्वर और वियनजन लिखोगे, ठीक है कि स्वर कितने होते हैं, 11 कौन कौन से वेंजन कितने होते हैं 33 कौन कौन से इनको लिखोगे और साथ में याद भी करोगे फिर इसके बाद हमारे जो question answer है अगले पेस पर हम वो करेंगे ठीक है